Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का वीडियो लेकर आ चुका हूं, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं दोस्तों हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर, फ्रेश चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 11 द मराठास। ठीक है, कौन थे Marathas? The protectors of our nation. हमारे देश के वो क्या थे? रक्षा करने वाले थे। क्योंकि आप जानते हो कि यार एक पुरानी हिस्ट्री रही है, हम जानते हैं कि हमारे देश के ऊपर, ठीक है ना, पहले सल्तनत आए, मुगल्स आए, क्या क्या लोग आए हैं यार, उन्होंने किस प्रकार हमारे देश के ऊपर कब्जा कर रखा था। तो इन लोगों से हमारे देश को जो बचाने वाले जो लोग थे, सबसे ज़्यादा जो क्रेडिट दिया जाता है दोस्तों, वो मराठास को दिया जाता है। और भी कई सारे व्यक्ति थे, हम उनको भी इग्नोर नहीं कर सकते, राजपूत थे, कई सारे लोग थे, महाराणा प्रताप, तो ऐसे कई सारे थे। लेकिन आज के इस चैप्टर में हम लोग मराठास के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, शिवाजी महाराज से जो फाउंडेशन शुरू की थी स्वराज की, उसके बारे में तो हमने ऑलरेडी बहुत सारे चैप्टर्स में पढ़ाई की है, लेकिन आगे की क्या जर्नी रही है वो हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज पहला लेक्चर है, आराम से पढ़ेंगे कि क्या क्या हुआ था। तो बेसिकली आप जानते हो कि इसके पहले के चैप्टर्स में हमने पढ़ा कि किस प्रकार शिवाजी महाराज के जाने के बाद फिर उनके जो बेटे थे संभाजी महाराज, फिर उनके जाने के बाद जो शाहू महाराज थे उन, उन्होंने अपने राज्य गद्दी को संभाला उस प्रकार। फिर उसके बाद उन्होंने पेशवा बनाया, ठीक है ना। तो बालाजी जो थे उनको सबसे पहले बालाजी बाजीराव को उन्होंने पेशवा बनाया। इस प्रकार से कई सारी चीज़ें हुई। लेकिन after the death of the Bajirao, Bajirao के जाने के बाद उन्होंने क्या कर दिया, जो उनके अलायस थे, जो उनके ट्रस्ट पर्सन, ट्रस्टेड पर्सन थे, जिनका नाम था नाना साहेब, तो नाना साहेब को उन्होंने क्या कर दिया था, पेशवा बना दिया था। ये आपने शायद स्टोरी सुनी, सुनी भी होगी, मूवीज वगैरह भी बनी है इसके ऊपर, ठीक है। तो किसको बना दिया था, नाना साहेब को क्या बना दिया था, पेशवा जो है बना दिया गया था, ठीक है। अब नॉर्मली क्या हो रहा था कि जो नॉर्थ साइड था उसमें मुगल्स जो थे काफ़ी वीक हो गए थे। आप जानते हैं उस टाइम तक मुगल्स कमजोर हो गए थे, क्योंकि शिवाजी महाराज ने पूरी बुनियाद हिला दी थी मुगल्स की, ठीक है। और औरंगजेब जो एम्परर था, वो लास्ट एम्परर था, उसके जाने के बाद तो मुगल्स एकदम कमजोर पड़ गए थे, ठीक है। तो जब नादिर शाह जो था उसका जो इन्वेजन आ गया, यानी कि वो जब घुसपैठ कर लिया, तो कहीं ना कहीं जो नॉर्थ का जो साइड था वो थोड़ा सा डगमगाने लगा था कहीं ना कहीं, ठीक है ना। तो टेंशन में थे सब लोग। तो उस चीज़ को स्टेबलाइज करने के लिए यहाँ पे मराठास जो थे वो नॉर्थ की तरफ गए थे, वहाँ पे उन्होंने सिचुएशन को संभाला था। लेकिन एक और व्यक्ति था जिसका नाम था दोस्तों अहमद शाह अब्दाली। ये ये भी आपने सुना होगा, एक मूवी बनी थी इसके ऊपर, ठीक है, मैं बताऊंगा कौन सी थी, अहमद शाह अब्दाली, ठीक है। और एक मूवी बनी थी, आप जानते होंगे, एक पानीपत में लड़ाई हुआ था, ठीक है ना, द बैटल ऑफ पानीपत, ठीक है। तो वो पानीपत में ये अब्द, अब्दुल क्या नाम है, अहमद शाह अब्दाली से लड़ाई जब हुआ था, उसमें एक मूवी बनी थी पानीपत करके, एक मूवी का नाम है, आपने शायद देखा होगा, ठीक है। तो जाके देख लेना, ऐसे हिस्टोरिकल मूवीज़ देखा करो। देखो मैं ये चाहता हूँ कि यार बहुत सारे नॉलेज हमें मूवीज़ देख के मिलती है, लेकिन वो मूवी सही होनी चाहिए, ठीक है। बहुत सारे ऐसे हिस्टोरिकल चीज़ें हैं जो शायद हम पढ़ने में मज़ा नहीं आता है, लेकिन उसको देखने में ज़्यादा मज़ा आता है। तो वो सब चीज़ आप क्या करो, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अहमद शाह अब्दाली जो है वो एक एक तरीके से चैलेंज के रूप में मराठास के सामने आया था, ठीक है ना। और उसी में पानीपत की लड़ाई भी हुई थी, वो आपको जानते हो। लेकिन अब शुरुआत करेंगे हमारे टॉपिक की कि नॉर्थ जो था हमारा, उसमें सिचुएशन थोड़ा ठीक नहीं था।
जो उत्तर का इलाका था उसमें सिचुएशन बहुत सही नहीं था। तो उसमें क्या क्या होने लगा कि एक प्रोविंस था, आप जानते हो अयोध्या करके, नॉर्थ साइड ही आता है, ठीक है ना, आज के डेट में हम लोग यूपी में उसको लिखते हैं, ठीक है। तो नॉर्थ में अयोध्या करके एक प्रोविंस था, एक जगह का नाम था अयोध्या, ये आप जानते होंगे, ठीक है। तो वहां पे क्या होने लगा कि एक और आप देखोगे तो नॉर्थ की तरफ अगर जाओगे, अयोध्या के नॉर्थ की तरफ अगर आप जाओगे, नॉर्थ वेस्ट की तरफ, तो वहां पर एक और जगह था। अयोध्या के आप थोड़ा सा नॉर्थ वेस्ट की तरफ जाओगे तो एक और जगह था जिसका नाम है रोहिलखंड। रोहिलखंड एक ऐसा जगह है जो कि foot hill of the Himalayas, ठीक है ना, जो हिमालयास का जो नीचे का पार्ट होता है वहां पे ये बिलोंग करता है। और वहां पे क्या होने लगा, बहुत सारे जो अफगानी लोग थे ना वो थोड़ा घुसपैठ करने लगे थे, क्योंकि अफगानिस्तान से वो वो रास्ते से आना ईजी था, तो बहुत सारे अफगान जो थे वहां पे आके सेटल हो चुके थे। अब वो अफगान जो वहां पे आके जो सेटल हो जाते थे, है तो वो अफगान, लेकिन कहाँ पे सेटल हो रहे हैं, रोहिलाखंड में, रोहिलखंड में सेटल हो रहे, इसीलिए उनको एक नाम दे दिया गया था रोहिल्ला। ये आपने सुना भी होगा, बहुत सारे घुसपैठ लोग का अलग अलग नाम दिया जाता है, ठीक है। तो रोहिल्ला, ठीक है ना, तो रोहिलास उनको नाम दे दिया गया था। एंड ये जो रोहिलास थे उनका वहां पे दबदबा भी हो गया था उस रीजन में, वो काफी ज्यादा फेमस थे, काफी ज्यादा उनकी चलती थी, उस प्रकार का फेमस हो गया था। और पूरा गंगा और यमुना का जो घाट, जो आप स्टार्टिंग का जो पार्ट बोल सकते हो, उसमें पूरा उनका दबदबा था। और जो अयोध्या था, जो नॉर्थ वेस्ट की तरफ आ रहा था, तो अयोध्या के जो राजा थे उनको ये सब चीज पसंद नहीं आ रहा था। तो उन्होंने क्या किया, मराठास को ये रोहिलियास को भगाने के लिए कि यहां से आप हटा दो इनको यार, बहुत तकलीफ दे रहे हैं, तो उनको हटाने के लिए अयोध्या के प्रिंस ने क्या किया था, मराठास को इन्वाइट किया था कि आप आ जाओ और यहां पे रोहिला को हटाओ। और बेसिकली ऐसा ही हुआ, ठीक है। तो मराठास ने आए, आए वहां पे और एक तरीके से पूरा जो रोहिलास थे उनका एक तरीके से वाइप आउट कर दिया वहां पे, ठीक है। अब आया नेक्स्ट कि अफगान जो थे वो हार तो मानने वाले थे नहीं, ठीक है। तो उनके साथ कैसा कन्फ्लिक्ट हुआ वो हम लोग देखेंगे। कन्फ्लिक्ट्स विथ अफगान, जो अफगान लोग थे, ठीक है, उनके साथ कैसा यहाँ पे कन्फ्लिक्ट हो रहा है, कैसे लड़ाई झगड़ा हुआ, वो सब हम देखेंगे। तो यहाँ पे आप जैसे कि जानते हो कि जो अहमद शाह अब्दाली था, ठीक है ना, ये जो अहमद शाह अब्दाली था वो अफगान का एक तरीके से लीडर उस टाइम का था, ठीक है। अब वहां पे जब इंडिया में उसने जब देखा कि इंडिया में ना बहुत सारे रिच लोग रहते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा धन है, बहुत ज़्यादा पैसा है, तो उसके लूटने के इरादे से और पूरा इंडिया के ऊपर कब्जा करने के इरादे से वो अहमद शाह अब्दाली जो है अफगानिस्तान से इंडिया में आ रहा था यहाँ पे। तो उन्होंने पंजाब में लगभग 1751 में पंजाब में भी वो आ गया, ठीक है ना। और उसने जब देखा कि मुगल्स जो है वो ऑलरेडी कमजोर हो चुका है, ठीक है, मुगल्स जो है ऑलरेडी कमजोर हो चुका है, तो क्यों ना मैं मुगल्स के ऊपर ही कब्जा कर लो यहाँ पे। तो ऐसे बहुत सारी चीजें हो गई। लेकिन जो एम्परर था उसको पता था कि हम, जो एम्परर किसका मैं बोल रहा हूँ, जो इसके थे मुगल्स के थे, उनको एक पता था कि यार हमारा जो एम्पायर है काफी कमजोर हो गया, तो हमें किसी और की हेल्प की जरूरत है। तो एम्परर ऑफ मुगल्स ने क्या किया, मराठास को अपनी तरफ इन्वाइट किया कि आप हमें प्रोटेक्ट करो। किससे प्रोटेक्ट करो, बहुत सारे जो बाहर के घुसपैठिए आ गए हैं, जैसे कि वहां पे रोहिलास थे, ठीक है ना, जैसे कि कुछ रोहिलास थे, ठीक है, फिर जाट लोग थे, ठीक है, ये तो इंडियन ही थे लेकिन जाट लोग, ठीक है ना। उसके अलावा बात किया जाए तो अफगान लोग थे, ठीक है। तो ये सब लोगों से हमें रक्षा किया जाए, हमारे गद्दी की रक्षा की जाए। तो ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो किसके ऊपर दे दी गई, मराठास के ऊपर दे दी गई। और मराठास ने भी सोचा यार कि चलो कोई बात नहीं, एक टाइम पे आप हमसे मुकाबला करते थे, एक टाइम पे आप हमसे मदद मांग रहे हो, और इससे ज़्यादा बड़ी जीत और क्या हो सकती है। जो एम्परर, मुगल एम्परर, जो मुगल्स मराठास से एक तरीके से मुकाबला करने के लिए रेडी रहते थे कि हम इसको खत्म कर देंगे, आज वही लोग जाके मराठास के सामने जाके भीख मांग रहे कि आप हमारी मदद करो इन घुसपैठियों से, इन लोगों से हमें बचाओ। तो ये एग्रीमेंट हो गया, एक ट्रीटी साइन हो गया। ट्रीटी मतलब क्या होता है, एक तरीके से एक बॉन्ड, एक करार साइन हुआ कि जो मराठास रहेंगे वो इन अफगान या फिर जो ये लोग व्यक्ति जो है, रोहिलास, जट लोग है, राजपूत लोग है, अफगान लोग है, इनसे वो एम्परर की या फिर मुगल एम्पायर की रक्षा करेंगे। और बदले में क्या मिलेगा उनको, मराठास को कुछ तो चाहिए ना, क्या हम हम क्या फुकट में काम करेंगे, आपके लिए जान की कुर्बानी देके आपके लिए फुकट का लड़ाई करेंगे? नहीं, बदले में हमको आपको क्या देना पड़ेगा, कैश मनी देना पड़ेगा, आपके पास जो भी दौलत है वो आपको देना पड़ेगा। तो मराठास क्या करते थे, चौथाई और सरदेशमुखी कलेक्ट करते थे, ठीक है। चौथाई मैंने आपको पढ़ाया था, चौथाई मतलब वन फोर्थ हिस्सा, कोई भी जागीर का वन फोर्थ हिस्सा, मतलब कोई भी धन का वन फोर्थ हिस्सा तो वो कलेक्ट करते थे। जैसे कि पंजाब हो गया, मुल्तान हो गया, राजपुताना, सिंध, रोहिलाखंड, ऐसे ऐसी जगहों में वो चौथाई कलेक्ट करते थे। मतलब मराठास उनकी रक्षा करते थे और बदले में उनको वन फोर्थ हिस्सा, मतलब सौ में से पच्चीस रुपया मराठास के हिस्से में आता था। इस प्रकार से चीजें होती थी, ठीक है ना। और जो सूबेदारी थी अजमेर और आगरा जैसे इतने बड़े बड़े महान राज्यों की जो सूबेदारी थी वो भी उनको मिल जाती थी, ठीक है ना। सूबेदारी मतलब एक तरीके से वो लोग अपना ऑफिस वगैरह वहां पे अजमेर रीजन, आगरा रीजन में अपना ऑफिसेस भी बना सकते हैं मराठास लोग, ठीक है। तो ये परमिशन भी यहाँ पे मुगल द्वारा दे दी गई थी, क्योंकि मुगल को हेल्प कौन कर रहा था, मराठास कर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे जब करार हुआ तो इस चीज के लिए, मतलब मराठास ने अफगान के खिलाफ या फिर आप बोल सकते हो मुगल्स को बचाने के लिए एक करार जो साइन किया था, उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे जो पेशवा थे, ठीक है ना, उन्होंने क्या कर दिया था, शिंदे और होलकर को भेज दिया ताकि वो जो है दिल्ली की रक्षा कर सके, मुगल्स की रक्षा कर सके। तो ये सब चीजें होने लगी। लेकिन ये अब्दाली जो था वो कहीं ना कहीं ये चाहता था कि यार हम किस प्रकार जो है एक तीर से दो शिकार मारे, ठीक है ना, मुगल्स भी हमारे इसमें आ जाए और हम मराठास को भी हरा दें, इस प्रकार से कई सारी चीजें होने लगी, ठीक है। तो जो चौथाई का जो डिमांड था वो तो मराठास की तरफ से था और मराठास के हक में था वो चौथाई का डिमांड, लेकिन वो अब्दाली चाहता था कि हम वो भी लूट ले, हम वो भी सब चीज़ें ले लें, ठीक है ना। तो ये जो धीरे धीरे जो चीज़ें आगे बढ़ने लगी, उसके बाद क्या हुआ, एक समय आया कि अफगान्स के खिलाफ यहाँ पे जो मराठास थे उनके खिलाफ क्या हो गई, एक तरीके से लड़ाई होने लगी, ठीक है। और यहाँ पे जो रघुनाथ राव थे, ठीक है ना, जो कि किसके थे, पेशवा नाना साहेब जो थे हमारे, ठीक है ना, जैसे मैंने आपको बताया पेशवा कौन थे उस वक्त के, नाना साहेब। तो उनके भाई थे जिनका नाम था रघुनाथ राव, ये तो आपने सुना होगा, जो मूवी बनी थी पानीपत, उसमें इनका ही रोल बहुत बड़ा है, ठीक है ना, रघुनाथ राव जो थे, जो कि ब्रदर थे उस टाइम के नाना साहेब के, ठीक है, तो उनके साथ में जो एक व्यक्ति थे जिनका नाम था जयप्पा शिंदे और मल्हार राव होलकर, ये तो आपने नाम सुना ही होगा, मल्हार राव होलकर काफी फेमस रहे हैं, ठीक है ना, सूबेदार रहे हैं। तो उन्होंने एक तरीके से अब्दाली के खिलाफ नॉर्थ में कैंपेन लगा दिया कि हम जो है अब्दाली के खिलाफ लड़ाई लड़ेंगे और जीत के आएंगे, ठीक है। बट जो लोकल रूलर्स थे, क्योंकि देखो अब अब्दाली की सेना काफी बड़ी थी, अफगान से जो आए थे वो लोग काफी बड़ी सेना थी, लेकिन ये जो मराठास थे उनकी सेना बहुत ज्यादा बड़ी नहीं थी। तो वो लोग क्या चाहते थे कि जो लोकल लोग हैं, जो इंडियन से, वो एटलीस्ट हमें हेल्प करे। तो लेकिन लोकल रूलर्स ने जो मराठास जो थे ना, उनको अपना एक कॉम्पिटिटर माना, ना कि दोस्त माना। क्योंकि नॉर्मली क्या होता है कि जब सेम प्रोफेशन में दो लोग होते हैं या फिर सेम दुश्मन वाले लोग जो होते हैं, वो क्या एक दूसरे की मदद कर लेते हैं, ठीक है, तेरा भी दुश्मन मेरा भी दुश्मन, सेम सेम, हम दोनों दोस्त दोस्त ऐसा। लेकिन जो बाकी जो साउथ के जो पार्ट के थे या फिर नॉर्थ के जो लोग थे, वो कहीं ना कहीं लोकल लोग जो है मराठास को सपोर्ट नहीं कर रहे थे, उल्टा वो कॉम्पिटिटर मान रहे थे। तो जब उनको सपोर्ट नहीं मिला, मराठास को सपोर्ट नहीं मिला, तो वो काफी निराश हो गए। लेकिन सिर्फ और सिर्फ दो ही यहाँ पे व्यक्ति थे, जैसे कि सूरजमल सूरजमल जाट थे, ये भी आपको मैं बता देता हूँ, ठीक है, सूरजमल जाट, और साथ ही में एक और थे रानी किशोरी, ठीक है, रानी किशोरी। यही कुछ लोग थे जो मराठा आर्मी की हेल्प कर पाए थे उस टाइम पे जब अब्दाली से उनका लड़ाई हुआ था और पानीपत बैटल बहुत खतरनाक हुआ था, जिसमें बहुत सारे मराठास काफी ज्यादा हद तक घायल हो गए थे, ठीक है ना, पानीपत का बैटल में घायल हो गए थे। और वो सब की मदद कौन कर रहे थे, ये सूरजमल जाट और रानी किशोरी जैसे व्यक्ति जो है वो कर रहे थे, ठीक है। और सच और वहां पे अगर देखा जाए तो नॉर्थ साइड में, ठीक है ना, जो मराठास थे उनका काफी ज्यादा दबदबा था, लेकिन उस टाइम पे काफी ज्यादा यहाँ पे सिचुएशन सही नहीं हो पा रही थी और एक तरीके से जो अब्दाली था वो कहीं ना कहीं अपने इसमें कामयाब भी होता हुआ नजर आ रहा था, ठीक है। तो नॉर्मली लोग यही सोच रहे थे कि अब्दाली जो है मराठास को डिफीट कर देगा इजीली, लेकिन इस चीज़ को बहुत ज़्यादा इजीली नहीं देखा गया था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं चीज़ें जो है अकॉर्डिंगली चल रही थी। तो वैसे बहुत सारी चीज़ें हुई इस प्रकार, जो पूरा का पूरा आप बोल सकते हो अफगान जो थे उसके साथ कन्फ्लिक्ट हुआ मराठास का और बहुत सारी चीज़ें हुई। लेकिन इसके अलावा भी बहुत से बहुत सारे मराठास ने लड़ाई लड़ी, अटॉक में किस प्रकार लड़ाई लड़ी, ठीक है ना, तो ये सभी चीज़ हम लोग लेकर आएंगे दोस्तों। लेकिन आज पहला ही लेक्चर है तो ज़्यादा हम लोग डिटेल में नहीं जाएंगे, बहुत सारी चीज़ आज हमने अच्छे से पढ़ी है। लेकिन इसके बाद का लेक्चर मैं लेकर आ जाऊंगा फटाफट से, यानी कि लेक्चर नंबर टू लेकर आ जाऊंगा, जिसमें हम लोग बाकी की चीज़ पढ़ेंगे कि मराठास ने किस प्रकार जो है एटॉक में लड़ाई लड़ी, क्या हुआ परिणाम, इस प्रकार की चीज़ें हम डिस्कस करेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो आप लोग बस थोड़ा सा इंतजार कर लेना, लेक्चर नंबर टू आपके लिए फटाफट से लेकर आ जाऊंगा, जिसमें बाकी की चीज़ डिस्कस करेंगे। तब तक आप बाकी की जो पढ़ाई जो हमने लेक्चर्स अपलोड किए हुए हैं प्लेलिस्ट में पूरा का पूरा वीडियोस अवेलेबल है, लगभग फिफ्टीन हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोस है हर सब्जेक्ट के, हर स्टैंडर्ड के। तो प्लीज़ शेयर करते रहना, अच्छे से पढ़ाई करते रहना, कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करते रहना। इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज़ हमें कॉमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। और वीडियो अगर पसंद आया है, यूजफुल लगा है दोस्तों, अच्छा लगा है दोस्तों वीडियो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे दोस्तों, रिलेटिव्स, फ्रेंड्स को शेयर करो, बताओ कि यार कितना अच्छा वीडियो था ये, कितना अच्छा इसमें हमने सीखा, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी नई नई इन्फॉर्मेशन पता चली, तो प्लीज़ शेयर कर देना। एंड साथ ही में दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए thank you and good bye.